आपके एग्जाम के लिए एक नई सीरीज यहाँ पर लेकर आए हैं। अगर आप लोग इतना तैयार कर लो तो इससे बाहर का नहीं पूछा जाएगा। जी हाँ, केवल इतने में आपका बेड़ा पार हो जाएगा। इसलिए यह वीडियो आपको ज़रूर देखना है, क्योंकि यह चैनल आपके लिए बाकायदे हमारी टीम इस पूरे सीरीज़ को टाइप की है। उसके बाद इसके पूरे नोट्स को देखो, पूरे नोट्स को मैंने यहाँ पे आपको रख के पढ़ा रहा हूँ। तो इस वीडियो को इस बात पर लाइक कर दीजिए और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, ठीक है ना, ताकि हमारे द्वारा जैसे ही वीडियो अपलोड की जाए किसी भी सब्जेक्ट का उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर देख रहे हैं जो पहला क्वेश्चन है, होस्ट कंप्यूटर का उपयोग किस प्रकार के नेटवर्क में किया जाता है? तो याद रखिएगा, होस्ट कंप्यूटर का जो उपयोग है वह जो है स्टार नेटवर्क के रूप में प्रयोग किया जाता है। किसमें? स्टार नेटवर्क के रूप में। अगला क्वेश्चन है, किसी आईपी, ठीक है, ध्यान देना, किसी आईपी एड्रेस के कितने भाग होते हैं? तो किसी आईपी एड्रेस के एक, दो, तीन, चार। तो याद रखना किसी आईपी एड्रेस के होते हैं भाग चार भाग होते हैं, याद रखना। कितने भाग होते हैं? चार भाग होते हैं, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन आगे है, उपग्रह प्रसारण किस टोपोलॉजी पर आधारित है? तो उपग्रह प्रसारण जो है रिंग पर या यस पर या स्टार पर या घ नंबर ट्री पर या आ, तो याद रखना स्टार पर ये आधारित होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक प्रोटोकॉल नहीं है? ये 2014 में आया हुआ क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट। तो टीसीपी बाई आईपी या आईएसपी या एसटीटीपी या ये घ नंबर है, घ नंबर थोड़ा टाइप में गड़बड़ी आ गई है, घ नंबर एक्स पॉइंट टू फाइव। तो याद रखना इसका जो सही ऑप्शन है वो है वो I S P, यानी इसका ख नंबर सही है, यहाँ पे I S P होना चाहिए, ठीक है। प्यारे बच्चों, ये टाइप में थोड़ा दिक्कत आ गई थी, थोड़ा जल्दी जल्दी होने के चक्कर में, और यहाँ पे कुछ ऑप्शन इधर उधर हो गए, फिर भी सही है।
आगे देखिए पाँच नंबर, वेब ब्राउज क्या है? वेब ब्राउजर क्या है? तो प्यारे बच्चों जो वेब ब्राउजर है वो मेमोरी कार्ड है या सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है या मोटे है या कंपाइलर है। तो याद रखना जो ब्राउजर है वो एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है। क्या होता है? सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है, याद रखना। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। तो अगला जो क्वेश्चन है प्यारे बच्चों यहाँ पे, निम्न में से कौन सी इनपुट डिवाइस नहीं है? 2018 का क्वेश्चन है। तो इनपुट डिवाइस पहला है ऑप्शन कीबोर्ड, दूसरा है प्रिंटर, आगे देखिए माउस, जॉय स्टक। ठीक है, तो इसका जो इनपुट है वो है प्रिंटर, जो है इनपुट नहीं है। आगे देखिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन सा हार्डवेयर डिवाइस नहीं है? तो याद रखिएगा इस जो हार्डवेयर डिवाइस होता है वो एक्सेल, एक्सेल जो है एक हार्ड, हार्डवेयर डिवाइस नहीं होता है। एक्सेल जो है एक हार्डवेयर डिवाइस नहीं होता है। अब देखिए एक नंबर के क्वेश्चन, प्यारे बच्चों एक नंबर के क्वेश्चन आपके लिए लिखा गया है। देखिए यहाँ से एक नंबर के प्रश्न शुरू है, मतलब एक नंबर के ये सब प्रश्न है। ओके, तो वाइड एरिया नेटवर्क का एक उदाहरण दीजिए। तो प्यारे बच्चों वाइड एरिया नेटवर्क का एक उदाहरण जो है किसी बैंक की सभी शाखाओं को जोड़ने वाला नेटवर्क वाइड एरिया नेटवर्क का एक उदाहरण होता है। ठीक है ना, यानी जो बैंक की शाखाएं होती हैं उसके सभी जो नेटवर्क जुड़ते हैं उसी को हम वाइड एरिया नेटवर्क का उदाहरण मानते हैं। आगे देखिए नेक्स्ट है दूसरा नंबर प्रश्न है, इंटरनेट किस प्रोटोकॉल के अंतर्गत कार्य करता है? तो याद रखिएगा प्यारे बच्चों, जो इंटरनेट होता है टीसीपी या आईपी प्रोटोकॉल के अंतर्गत कार्य करता है। किसके? इंटरनेट जो है टीसीपी या फिर आईपी प्रोटोकॉल के अंतर्गत कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है, किसी नेटवर्क से जुड़े कंप्यूटर को क्या कहा जाता है? तो याद रखना किसी नेटवर्क से जुड़े कंप्यूटर को नोड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नोड कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, इंटरनेट पर जिस फाइल में किसी कंपनी के बारे में सूचनाएं भरी होती हैं उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पर देखिए, इंटरनेट पर जिस फाइल में किसी कंपनी के बारे में सूचनाएं भरी होती हैं उसको अपनी, उसको उस कंपनी की वेबसाइट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वेबसाइट कहा जाता है। आगे देखिए, निम्न में से पूरा नाम बताइए, यानी U R L. U R L का पूरा नाम क्या होता है? यूनिवर्सल रेजोर रिसोर्सेस लोकेटर, ठीक है। फिर देखिए T C P by I P, T C P by I P, तो T C P by I P का पूरा नाम क्या है? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल या इंटरनेट प्रोटोकॉल। ग नंबर डी एन एस का पूरा नाम है डोमेन नेमिंग सिस्टम। घ का देखिए अगला है I S P, यहाँ पे है ना I S P. I S P का पूरा नाम क्या है? Internet service provider. अंगा का देखेंगे W A N, W A N का जो पूरा नाम है वो है वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है। अब च का देखेंगे, च का जो पूरा नाम है W W, world wide web, जो डब्लू डब्लू डॉट कॉम लगाते हो उसी का पूरा नाम है यहाँ पे वर्ल्ड वाइड वेब। छः नंबर है लेन, लेन यानी एल ए एन, लेन का पूरा नाम क्या है? लोकल एरिया नेटवर्क होता है। ज नंबर देखेंगे, ज नंबर में F T P, F T P का जो पूरा नाम है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ठीक है, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। झ नंबर में है मैन का, मैन का जो पूरा नाम है मेट्रो एरिया नेटवर्क, ये मैन का पूरा नाम होता है। अ नंबर है फिडी फीवर, फिडी फीवर, ठीक, ठीक है ना। अब देखिए आगे, आगे है F double D I fever, इसका जो है डिस्ट्रीब्यूटर डाटा इंटरफेस, ठीक है, या सी एस एम ए का पूरा नाम कैरियर सेंटर मल्टीपल, ठीक है। और देखिए एल एस आई क्या है, इसे कहाँ प्रयोग किया जाता है? तो याद रखना जो एल एस आई का पूरा नाम है लार्ज स्केल इंटीग्रेशन है। इस तकनीक का प्रयोग करके हजारों ट्रांजिस्टर को एकल सिलिकॉन सेमीकंडक्टर माइक्रोचिप में जोड़ा जाता है। आगे देखिए प्यारे बच्चों और बच्चियों, वेब पेज बनाने में किस भाषा का प्रयोग किया जाता है? ये 2017 में पूछा गया था। तो याद रखना वेब पेज बनाने में H T M L, S T M L भाषा का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? एच टी एम एल भाषा का प्रयोग किया जाता है, इसे याद रखना। नेक्स्ट प्रश्न है अति लघुत्तरी प्रश्न, दो अंक के यहाँ से पूछे जाएंगे, ये आपके दो नंबर के प्रश्न हैं। कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है? तो देखिए मेरे प्यारे बच्चों, कंप्यूटर नेटवर्क के बारे में समझ लेते हैं। कंप्यूटर नेटवर्क से हमारा तात्पर्य आसपास या दूर बिखरे हुए कंप्यूटर के उस समूह से है जिनमें से प्रत्येक कंप्यूटर किसी दूसरे कंप्यूटर के साथ स्वतंत्र रूप से संपर्क बनाकर सूचनाएं या संदेशों का आदान प्रदान कर सकें और एक दूसरे के साधनों तथा सुविधाओं का साझा कर सकें। यही है कंप्यूटर नेटवर्क। ठीक है, आगे देखिए वीडियो, वीडियो क्या होता है, इसे कहाँ उपयोग करते हैं? ये 2020 का प्रयोग क्वेश्चन है। तो वीडियो का पूरा नाम है विजुअल डिस्प्ले यूनिट। यह एक आउटपुट डिवाइस है जिसका प्रयोग नेटवर्क में आउटपुट को देखने हेतु किया जाता है। तीसरा जो प्रश्न है प्यारे बच्चों एवं बच्चियों, ईमेल क्या है, इसे किस तरह भेजा जाता है? ईमेल पर टिप्पणी लिखिए। 2012, 2016 और 14। Very very most important question आपको निकाल के बताए जा रहे हैं, इससे बाहर का क्वेश्चन नहीं आएगा। अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो अभी लाइक कर दें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। ठीक है, चलिए ईमेल, ईमेल का टिप्पणी लिखिए या ईमेल की विशेषताएं एवं उपयोगिता का वर्णन करें। तो यहाँ पर देखिए इसका जो उत्तर है, यह इलेक्ट्रॉनिक मेल सुविधा का संक्षिप्त नाम है। इसके माध्यम से हम कोई भी सूचना या संदेश इलेक्ट्रॉनिक्स माध्यम से भेजें और प्राप्त कर सकते हैं। यह संचार की बहुत ही सस्ती विधि है। ईमेल सुविधा का उपयोग करने के लिए हमें अपना ईमेल अकाउंट किसी कंपनी के मेल सर्वर पर बनाना पड़ता है। अकाउंट खोलने पर हमें उसका एक पता दिया जाता है, तब कोई भी व्यक्ति उस पते के आधार पर हमें ईमेल में भेज सकता है जो हमारे मेल बॉक्स में स्टोर हो जाता है।
तो प्यारे बच्चों, यहाँ पे ये यहाँ देखिए, हम कभी भी अपने मेल बॉक्स को देखकर अपनी ईमेल को पढ़ सकते हैं। इसी तरह भी किसी भी व्यक्ति के ईमेल पते पर उसे ईमेल भेज सकते हैं। तो ये होता है हमारा ईमेल बॉक्स, ठीक है। तो दोस्तों, अब जो है अगला जो टॉपिक होगा, अगला जो वीडियो का नेक्स्ट वीडियो में तैयार होगा, सर्च इंजन क्या है अगले वीडियो में बताएंगे।